बड़ी प्रॉब्लम देखी overthinking. अब ये दो तरह की होती है। एक, जब आप बिल्कुल नहीं पढ़ रहे होते, आप कुर्सी पर बैठे और आपके दिमाग में कुछ ऐसे थॉट्स आने शुरू, अरे भाई क्या होगा क्या नहीं होगा, आ, मेरा होगा कि नहीं होगा, कुछ पढ़ने बैठे और कुछ और सोचने लगे। किसके किसके साथ हो रहा है कमेंट में मुझे बताते जाइए। आपकी जब एंगेजमेंट होगी तभी हम जो है इस पे हम समझ पाएंगे। दूसरा, मान लीजिए आपने पढ़ लिया आज, आप, आप कुर्सी बैठे और आपने पढ़ लिया, तो पढ़ते पढ़ते अरे अब तो मैं IAS बन जाऊंगा, IAS बन के मैं ये करूंगा, देश को ऐसे सुधार दूंगा। तो कई बार आपके थॉट्स भयानक आने लगते हैं। एक NEGATIVE THOUGHTS, मेरा नहीं हुआ तो क्या होगा, चाचा क्या कहेंगे, फूफा क्या कहेंगे, मैं कुछ और कर लूं क्या, ये नहीं, ये कठिन है, अभी मेरी तैयारी अच्छी नहीं, एक थॉट ये। दूसरा, आपने कुछ देर पढ़ाई कर ली तो अब आपको अरे अब तो मैं IAS बन जाऊंगा, मैं IAS बन के ऐसा करूंगा, आईपीएस बन के वो करूंगा, उसको ये कर दूंगा, उसको वो कर दूंगा, मैं ऐसे कर दूंगा, मैं इसकी जगह होता। तो कितने लोगों के साथ ये होता है, चाहे वो पढ़ाई ना करें और चाहे वो पढ़ाई करें, दोनों फेज में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है वो overthinking होती है। मैंने गुरुकुल के स्टूडेंट में भी देखा, कई बार वो ऐसे बैठे हुए हैं, कुछ सोचे जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, तो उस समय उनका जो पैसिव स्टडी है वो हावी हो जाए। इवन तो देख क्लास में भी वो ऐसे बैठे हुए हैं, क्लास में भी ऐसे बैठे हुए हैं, राइट। तो किसके किसके साथ ऐसा होता है मुझे कमेंट में बताइए। और अगर ऐसा होता है तो ये अपने आप में बहुत चैलेंजिंग पार्ट होता है, बहुत मुश्किल पार्ट होता है, ये आपको ध्यान रखने की जरूरत है। So let's start this discussion. हम लोग यहां पर अपना डिस्कशन आगे लेकर चलते हैं और इस तरीके से हम समझते हैं कि ये क्या चीज है, ये किस रूप में हमारे सामने आने जा रहा है। सो, अगर आप इस चीज पर फोकस करेंगे, आप इस चीज को जानेंगे, आप इस चीज को समझेंगे, तो आपको पता चलेगा कि overthinking हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और इसकी वजह से आपका बहुत बड़ा टाइम किल होता है। अब मुझे बताइए कितने लोग इससे बचना चाहते हैं, कमेंट करके मुझे बताइए कितने लोग इसे अवॉइड करना चाहते हैं, कितने लोग इससे बचना चाहते हैं और इस बचाव से उन्हें क्या फायदे होंगे, इसके बारे में भी हम जानकारी लेते हैं। So let's start this discussion. So अगर आपको overthinking से बचना है तो आपको, हमने गुरुकुल में एक मेथड डेवलप किया, time blocking method. Time blocking method. एक स्टूडेंट का भी मैसेज आया कि सर टाइम ब्लॉकिंग की वजह से मेरी पढ़ाई कई गुना बढ़ गई। ऑनलाइन में उसने सुना और उसने अपने आप को यहां से बदल लिया। सो, अब हम यहां पर भी वो डिस्कस करने जा रहे हैं कि टाइम ब्लॉकिंग मेथड क्या होता है। गुरुकुल में हम लोग इसको इंटेंसिफाई दिन में दो या तीन बार इसको अप्लाई करते हैं। अगर आप भी अपने घर में चाहते हैं तो आप भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। जिसमें पहला जो मेथड, इसमें हम क्या करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अभी आप बिगिनर हैं, आप एक घंटे पढ़ने बैठे, आप इसको यूज करिएगा। एक घंटे आप पढ़ने बैठे तो 15 मिनट के लिए आप टाइम ब्लॉक कर लीजिए। टाइम ब्लॉकिंग मेथड क्या होता है जरा समझिए। इस समय आपका फोन एरोप्लेन मोड में चला जाए या डू नॉट डिस्टर्ब मोड पे चला जाए, आसपास कोई डिस्ट्रक्शन ना हो, कोई आ जा ना रहा हो, एक ऐसा टाइम चुनिए जब आप बिल्कुल अपनी पढ़ाई के साथ हो और उस दौरान आप अपने टारगेट्स को डबल या ट्रिपल कर दीजिए। ठीक है, डबल या ट्रिपल। 15 मिनट में मुझे 4 आंसर लिखने हैं, 15 मिनट में मुझे 10 पेज पढ़ना है, 15 मिनट में मुझे इतना रिवाइज कर लेना है, जो भी टारगेट हो, जो लगभग आपको इंपॉसिबल लगे। तो ये क्या करेंगे, आप बहुत तेजी से पढ़ेंगे, तेजी से पूरा फोकस मारिए, पहले ब्रीदिंग करिए और उसके बाद पूरा फोकस के साथ आप उस पर तेजी से काम करना शुरू करिए। ये हमने करके देखा, शुरुआत में बहुत बच्चे घबराए, लेकिन अब उनको टाइम ब्लॉकिंग का बहुत ज्यादा फायदा मिलना शुरू हो गया। सो टाइम ब्लॉकिंग मेथड में क्या होगा कि आप अपना पूरा फोकस वहां लगा देंगे, ये आपको पता है अच्छी तरीके से, और वहां से आपका आउटपुट आपका डबल आना शुरू हो जाएगा। धीरे धीरे इस 15 मिनट को 30 मिनट में कन्वर्ट करिए, 30 मिनट को 45 मिनट में कन्वर्ट करते चले जाइए। तो जितनी देर आप टाइम ब्लॉक करेंगे उतनी देर आप अपने दिमाग की ज्यादा से ज्यादा ऊर्जा इस्तेमाल करेंगे, आपके टारगेट्स बड़े होंगे, आपका टाइम कम होगा, तो आपके दिमाग को भटकने, overthinking करने का जो है वो रास्ता नहीं मिलेगा और आप बहुत फोकस होकर अपनी पढ़ाई कर पाएंगे। तो पहला, अगर आपको overthinking से निकलना है, इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट हमें गुरुकुल में मिल रहा है। अगर आप भी इस चीज को अप्लाई करना चाहते हैं तो आप भी अप्लाई कर सकते हैं, और जो स्टूडेंट समय निकालकर गुरुकुल आना चाहते हैं वो गुरुकुल भी आ सकते हैं, इसके साथ जुड़ सकते हैं।